जो टोपिक हम स्टड़ी कर रहे थे उसी को आगे प्रोसीड करेंगे सिकल सल अनीमिया में हमने कापी सारे पॉइट्स डिसकस किये थे लेकिन हीमोफिलिया जो बीजी समने डिसकस किया था उससे रिलेक्टिट कुछ डाउट्स हैं कि आपको उसमें कुछ डाउट आ रहें तो पहले उसको डिसकस कर रहे हैं कि अच्चुर में मैंने क्या बताया था वहां पर एक केरियर जो फिमेल थी उसको क्रोस कराया गया था एक केरियर प्रक्रुट में के साथ तो हम देखते हैं कि जो carrier female होती है उसके इंदर दो तरह की कैमेंट्स बनते हैं एक में जो hemophilic character है उसके लिए gene present होता है एक X chromosome के ओपर जबकि दूसरे chromosome पर नहीं होता है इदर जो spunks बनते हैं उसमें एक X carrying spunk बनता है एक Y carrying spunk बनता है इसमें हमारे पास possible gemotype क्या सकती है एक C ये वाले जो gamit से उसको top में लिख लेते हैं female वाले जो gamit है उसको हम left side में represent कर लेते हैं अब जब इनको cross कराते हैं तो ये वाला जो egg है इस वाले spunk के साथ fuse कर सकता है पहला combination हमारे पास ये आ जाता है उसके बाद जो second वाला egg है वो second वाले spunk के साथ fuse कर सकता है ये कह सकते हैं ये जो egg है ये इस वाले spunk के साथ fuse कर सकता है जिसके इंदर y chromosome present है ये वाला जो x carrying egg है जिसके उपर कोई hemophilic gene नहीं है वो इस वाले spunk के साथ fuse कर सकता है ये वाला egg इस y वाले spunk के साथ भी fuse कर सकता है ये हमारे पास total combinations आयते जो जिनको हम genotypes बोलते हैं मैंने आपको बताया था कि इसमें total four जैसे अधर हम यह आपे मांद के चलते हैं तो four मेंसे two hemophilic हैं यानि कि इन चार्म मेंसे आधर हम 100% मांगते हैं तो 50% इसके अंदर hemophilic है मैं यहां के girls और boys की बात नहीं कर रहा हूं मैं सिर्फ यह बता रहा हूं कि जितनी भी प्रोजैनी उक्टेंड हुई हैं उस पूरी प्रोजैनी मेंसे 50% हीमophilic हैं यह 50% अब बच गए last के 50% यानि कि जो 50% है वो है नोर हीमophilic कि नौर हीमophilic denied 50% यानि कि有點 बात कर रहें अब इन दोनों में आइनकि यह 50% नोन हेमophilic हैं इन मेंसे आधि यान कि फीप्ति पर्सेंट सवादारी बात नोन फीपंत का 50% यानि की जो एक गर्ल है यह दो केंडिडेक यहां पर उठेंग वे तो दो में से एक गर्ल कैरियर है और एक जो बोए है वो नोर्मल है यानि कि इस 50% नोर हीमोपिलिक का 50% यानि कि इस वाले पार्ट का 50% की मैं बात करूं कि इस 50% में से आदे यानि कि हाफ जो मेंबर हैं की गर्ल जो यहाँ पर आ रही है हाफ आपको हम 50% निख सकते हैं यानि कि इसका 50% है राकि टोटल का 50% अगर टोटल का देखेंगे तो यहाँ पे 25% ही आएगा ये भी 25% आएगा लेकि नोर हीमोपिलिक का आधा पार्ट कैसा है कैयरियर और इस नोर हीमोपिलिक का आधा पार्ट कैसा है नोर्मल हाँ तो इसलिए मैंने 50 परसेंट वहां पे लिखा था अगर आप जर्गर भी लिखने चाहते हैं इसमें आप यह लिख सकते हैं कि इसमें 50% हिमोफिलिक है 25% कैडियर है अगर टोटल की बेस पर लिखना चाहें और 25% नोर्मल है तो आप इस तरीके से लिख सकते हैं इसमें कोई प्रोग्रम नहीं है मैंने सिर्फ यहां पर आपको यह एक्स्प्रेंट करने के लिखा आया कि 50% कूरी पॉपलेशन में से हिमोफिलिक है 50% यान्कि यह दो नोन हिमोफिलिक है इन दोनों में से आधे कैडियर है और आधे नोर्मल है इन जितनी भी प्रोजैनी मेंबर प्रोडूस हुए है उन प्रोजैनी मेंबर में से 50% हिमोफिलिक है 25% कैडियर है और 25% नोर्मल है क्लियर लास्ट लेक्चर जो हम डिसकस कर रहे हैं वो था सिकल सेल एनेमिया पर हमने स्टड़ी किया था कि सिकल सेल एनेमिया एक जीन जो की प्रोमोसम नंबर 11 के उपर प्रेजेंट होता है उसके अंदर एक प्रेद की वज़े से होता है प्रेजिज का मतलब क्या होता है जहां पर एक सिंगल बेस प्रेयर कर सब्स्ट्यूशन हो जाता है जैसे में पर रिट कर रहे थे कि मांपर G-A-G एक सीवेंस होता वह G-A-G-G-U-G यानि कि A की जगे पर U आ जाता है इतना सा चेंज आता है और जो बजल जाता है उस कोडोन की वज़े से एक सिंगल जो सब्स्तिक्रोशियन की वज़े से कोई मुटेशन होती है कोई डिस ओडर होती है पॉइंट मुटेशन को होते है उसने गार्य Muller को यह क्रौमोसोम यह मैं बात करूमोसोम हैं, बहुत सारें के रैक्टर के करने वाले जीन होते हैं जैसे एक रखफज्टुमेट्स यह होता है कि 27,000 से लेके 30,000 जीनज हमारी बोडnie के अन्दर या हमारे देन्नके के अंदर प्रेजन्ट होते हैं और हल कोई न कोई कैरेक्टर को कांट्रोर करता है कुछ जीन मिलके क्याराक्टर को कांट्रोर करते हैं हमारे बहुत सारे characters हैं और इतने सारे characters को control करने के अलग-अलग gene का present होना ज़रूरी है इसलिए कोई भी chromosome है उसके उपर सिर्फ एक gene present नहीं हो तो बहुत सारे gene present होते हैं अलग-अलग character ते लिए present हो सकते हैं तो यहां page 11 number chromosome है उसके उपर यह जो sickle cell anemia वाला gene है वो present होता है उसकी जो normal copy होती है जिसको हम HBA बोलते हैं उसमे sequence जो होता है six codon जो gene से बनता है MRN उसके six codon में GAG होता है लेकिन अगर वो GAG, GUG में change हो जाता है तो वो बन जाता है HBS यानि कि जो wild या normal allele था हो था HBA और उसमें change होने से बना है HBS तो यह जो HBS है जब यह अपने आपको express करता है gene तो इससे बनने वाली जो beta globin chain होती है वो affect हो जाती है और जिससे सारे hemoglobin आपस में join कर जाते हैं polymerize कर जाते हैं और stiff structure बन जाता है stiff का मतलब जिसमें flexibility नहीं होती जिसकी वेज़े से आर्वी चीज़ की safe है वो sickle like हो जाती है दराती जैसी हो जाती है तो यह जो concept ही है हम study कर चुके थे अब यहां पर दो तीन चीज़े काफी important है वो मैं discuss करता चाहूंगा आपके साथ पहली चीज़ इससे regarded to cross है पहले हम cross की study कर लेते हैं कि कि किस तरह की cross में हमें किस तरह की progeny obtain होती है तो यहां पर एक ही तरह का मैं cross का आपको यहां पर शुरू कर देता हूं बाकि जो process है जिनों टाइब बदल के आप कर सकते हैं find out कर सकते हैं क्या progeny होगी तो सबसे पहले माल लेते हैं हमारे पास एक लिमेन और रोमेन carrier है जो मैन है वो भी carrier है कि यानि कि जो heterosidus condition है यहां पर दोनों cases में क्योंकि sickle cell animal का जो gene होता है वो autosomes के उपर present होता है तो यहां पर x और y की concept हम नहीं देंगे normal जो gene होता है उसको हम hba रिप्रेजन करते हैं और जो hemo sickle cell के लिए होता है उसको hbs से रिप्रेजन करते हैं man की बात करें तो यहां पर भी same इसी तरीके से hba और hbs उससे हम इसको रिप्रेजन कर सकते हैं तो यहां पर जो man carrier है और man carrier यहां के heterozygous form है उसकी genotype form इस तरीके से सकते हैं यहां पर जो gamut बनेंगे hba एक gamut बन जाएगा hbs दूसरा gamut हो जाएगा hba एक gamut के अंदर आजएगा hbs दूसरे gamut में अब देखते हैं कि possible combination यहां पर यहां पर जो man की gamut से स्पंग से उसको यहां पर रेप्रेजेंट कर लेते हैं female की जो एक्स है उसका possible combination यहां पर रेप्रेजेंट करते हैं यह वारा एक इस वाले स्पंग के साथ फ्यूज कर सकता है यह वारा जो एक इस वाले स्पंग के साथ फ्यूज कर सकता है यह वारा जो एक इस वाले स्पंग के साथ फ्यूज कर सकता है यह वारा जो एक इस वाले स्पंग के साथ फ्यूज कर सकता है यह हमारे पास possible genotypes है अब इस पूरी possible genotypes में से देखें तो हमारे पास यह वाला जो case है यह बिल्कुल normal है इसमें कोई sickle cell anemia को carry करने वाला gene नहीं है इसकी बात करें और यह वाला जो case है इन दो cases की बात करें तो यह दोनो carrier है यानि कि यहां पर एक dominant gene है और एक recessive dominant recessive gene को overcome कर रहता है इसलिए कोई sickle cell anemic feature अपियर यहां पर नहीं होते है carrier उसके बात यह वाला जो case है यह sickle cell anemic होगा क्योंकि दोनों ही recessive gene यहां पर अलील present है सिकल सेल अनिमिक या अनिमिक पेशेंट आप इनकी percentage देख लेते हैं टोटली से निकाव देते हैं 100 परसेंट इनको मार के चलते हैं 25 परसेंट लोड माल है करियर 50 परसेंट हैं सिकल सेल अनिमिक वाले 25 परसेंट हैं तो यह हमारे पास जीनोटाइप आते हैं और इसके बेस्के यह फीनोटाइप हैं यानि कि जो भी जीनोटाइप आती है उसमें से 25 परसेंट नोर्मल है 50 परसेंट कहरे रहे हैं और 25 परसेंट सेल अनिमिक होते हैं अब यह तो हमारे पास जीनोटिपिक रैशो आ गया है अब इसके बेस्पे कुछ पाइंट्स हम डिस्कर्श कर लेते हैं जो नोर्मल है उसकी तो वो कोई प्रोब्लम ही नहीं है क्योंकि वाटे तो नोर्मल जीन प्रेजेंट अलीप्रेजेंट है normal hemoglobin chain बनती है यांकि beta chain normal बनती है hemoglobin भी normal होता है कोई problem भी आती है sickle cell inhibic में दोनों ही recessive है means जो beta-globin chain वो abnormal बनती है और जब beta-globin chain abnormal बनती है तो hemoglobin अब normal हो जाता है और ऐसे जो candidates होते है individuals होते है वो at the birth time या that is early in the age की उनकी death हो जाती है तो जो sickle cell anemic होते है sickle cell anemic individuals die in early age के अंदर ही उनकी death हो जाती है क्यों हो जाते है क्योंकि साला जो hemoglobin वह तो polymerize हो जाता है अब polymerize होने से आभी जीश की जो सेन पर उगदल जाती है oxygen का जो transportation ब्लोक हो जाता है और बिना oxygen के ट्रांसपोर्ट के body के जो tissue सभाइब नहीं कर पाते हैं तो early age में ही इतनी जादा disorder यहां पर produce हो जाता है कि उसकी death हो जाती है carrier की बात करते है carrier में क्या कोई problem होती है यह बिलकुल normal की तरह होता है normal person यह बिलकुल normal person की तरह होता है problem कभ arise होती है वह प्रोब्लम तब अराई जोते हैं जब oxygen की deficiency हो जाती है यानकि oxygen tension में जो इसके अब normal hemoglobin है वह क्लंप हो जाते हैं तो वहाँ पे थोड़ी problem आती है otherwise यह बिल्कुर normal individual की तरह भी हेव करते हैं प्रोब्लम अराईस इन ओक्सीजन डेफिशेंसी ओक्सीजन की जब डेफिशेंसी होती है यानिकि इस ट्रीनस एक्सराइज की जा रहे हैं आप यह हैवी एक्सराइज की गई है जिसमें oxygen sufficient amount में नहीं मिल पाई है उस case में या पर ऐसा हो सकता है कि यह high altitude पर कोई person चला गया है और वहां पर high altitude पर जाने के बाद उसके अंदर यह problem हो सकती है क्योंकि oxygen की वहां पर deficiency होती है तो carrier जो person होता है normal person की तरह behave करता है लेकि जब oxygen की कम होती है तो जो उसके abnormal hemoglobin है सब्सक्राइब की जो बना रेते है नोर्मल hemoglobin करी करने वाली जो अर्बिसी जो नोर्मल ही रहते है तो पूरी तरीके से डैमिज यहां पर नहीं होता है जबकि जो sickle cell anemic होते है वो early age में उनकी death हो जाते है क्योंकि कापी ज्यादा polymerization हो जाता है So that is how we can carry out a particular type of cross किस तरीके से हम एक particular type का cross कर सकते है What type of genotypes and phenotypes we can obtain किस तरीके क्यों obtain इसमें genotype और phenotype obtained होती है Sickle cell anemic जो इन्यूजल से early age में ही डूर्की death हो जाती है carrier है वो बिल्कु नोर्मल की तरह behavior करते है Except under oxygen deficiency अब जो sickle cell anemic है उससे related कुछ interesting points है अब वो interesting points क्या है First important interesting point is the pleiotropic effect Pleiotropic effect जैसे कि हम पहले पढ़ चुके pleiotropic क्या होती है या pleiotropic effect क्या होता है जब एक gene multiple effect produce करता है तो उसको हम बोलते है pleiotropy या pleiotropic effects जब इस तरह है कि multiple effects एक gene की वज़े से produce होता है अब यहां पे sickle cell anemia वाला जो gene है जिसमें सिर्फ एक base pair का substitution हुआ था point mutation हुई थी उससे hemoglobin का structure change हो गया था अब यह क्या pleiotropic effect जो कर रहा है gene तो देखते है में क्या था यहां पे जो mutated यानि रिसेशिव जीन है mutated gene इसका main जो impact कर हो क्या था abnormal hemoglobin अब normal hemoglobin यह इसका main impact था इसने abnormal hemoglobin प्रोडूस करते हैं यह कि इसकी फिनो टीप जो फिनो टाइकर वो यह है लेकिन अब इसमें और भी यह कह सकते हैं कि जो mutated gene इसका primary effect हो गया कि इसने abnormal hemoglobin बना दिया जर्नली हर्जिंग इसी तरह के से काम करता है कि वो अपनी information को express करता है जो information express की जाते हैं उसकों trait होलता है तो यहां पे इसकी जो trait होए abnormal hemoglobin बनाना लेकिन यह जो abnormal hemoglobin बनता है यह बार में और भी सारी बहुत सारी problem create करता है जैसे abnormal hemoglobin की वज़े से जितने भी hemoglobin से उन सबका polymerization हो जाता है और polymerization होने से आर्वीशीज की जो से पर वो बदल जाती है आर्वीशीज बिकम सिकल सेट दरहांती की तरह हो जाते हैं stiff हो जाते हैं उनके अंदर flexibility खतम हो जाते हैं दूसरा phynotipic feature हो गया है जो hygiene की mutation की वज़े से हुआ है next thing जब आर्वीशीज सिकल से हो जाती है तो उस case में इनकी oxygen carrying capacity जो खतम हो ही रही है साथ में जो blood capillorage होती है blood capillorage का पूरा network होता है तो उस blood capillorage में से पास नहीं हो पाती है और वहां पे इनकी clothing और एक तरीके से scale करने की यानि कि यह कह सकते हैं आप कि यह वहां पे जो fine blood capillorage है उसमें फस भी सकती है and trap हो जाती है जिससे blood का circulation भी ढूख जाता है that leads to tendency of clot and damaged the blood capillories मानिए कि यह एक blood capillary है इस blood capillary के अंदर यह RDCs है इस तरीके से पास होती है आसानी से पास हो सकती है लेकिन जब sickle set हो जाती है तो इंकल structure भी बदल जाता है अब अगर कहीं पे bed आ गया है उसके अंदर blood capillary में तो जब यह निकलती है यहां से तो इस तरीके से पस जाती है और blood circulation तो रोग देती है तो जब यहां पे blood circulation भूख जाएगा तो उसकी वज़े से जो particular tissue इस cell से उनको oxygen की supply नहीं मिल पाती है लगाता यह फसने की वज़े से रप्चरिंग भी हो जाती है और अगर अगर RBC की रप्चरिंग होते है लोस होता है तो उसको हम बोलता है अनीमिया अनीमिया हो गया Blood loss हो गया और Blood loss यहां के पिइमेंट हीमोग्लोविन के बेट डाउंट से बनते हैं तो अनिया हो जाता है जोंडिस हो जाता है इसके अरहा है अगर किसी टिश्यो में उक्षियर की सप्लाई नहीं होगी तो उसके वज़े से जैसे मसल से मसल क्रेंट्स हो जाते हैं और वीकनेस आजाती है मसल क्रेंट्स, वीकनेस ये बहुत सारे प्रीचर्स हैं जो एक पर्टिक्लर जो जीन है, मुटेकर जीन है उसका मेल वर्ट था कि उसने अपनोर्मल हेमोगलोबिन बनाना था वो तो उसने बना दिया लेकिन उसके बहुत सारे सेटेंडरलब्स युक्यार में आगे जाके इंटरपैनेंस करना स्टाट कर दिया को जाती है और जब बनने के च Minnie चंश सी ज्याद से लुम हो जाते हैं तो इनके लगातर लोस की वज़े से अनीय हो जाता है आरवीचीज का की जादा डायमिज होती है तो जोंडिस्क इसको पीलिया बोलते हम हो जाता है मसल्स को अज़र उक्षियन सफिशेंट नहीं मिलते हैं तो मसल्सग्रैम्स हो जाते हैं और इसके साथ-साथ वीकनेस भी बढ़ जाते हैं कि विस सभी टिश्यू को सफिशेंट नहीं मिलती हैं तो यह कुछ इंपेक्ट है जो शिकल्स अलिक जो अलील है उसकी केस में देखने को मिलते हैं